Hello everyone, welcome to our channel. तो इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास एट का चैप्टर फोर, सदैव पुरतो निधेहि चरणम, कि हमेशा आगे ही बढ़ते रहो। तो ये किसने लिखा है? श्रीधर भास्कर वर्णे। ये उन्होंने लिखा हुआ है और वो कैसे कवि थे? राष्ट्रवादी कवि थे। तो चलिए हम इस गीत का उच्चारण करते हैं। चल चल पुरतो निधेहि चरणं, सदैव पुरतो निधेहि चरणं, गिरिशिखरे ननु निजनिकेतनं, विनेव यानं नगारोहणं, बलं स्वकीयं भवति साधनं, सदैव पुरतो निधेहि चरणं। पथि पाषाणः विषमा प्रखरा, हिंसा पशवा परितो घोरा, सुदुष्करं खलु यद्यपि गमनं, सदैव पुरतो निधेहि चरणं। जिहीहि भीति भज भज शक्तिं, विधेहि राष्ट्रे तथानुरक्तिं, कुरु कुरु सततं ध्येयास्मरणं, सदैव पुरतो निधेहि चरणम्। आइए अब हम इसका हिंदी अनुवाद देखते हैं। चल चल पुरतो निधेहि चरणम, सदैव पुरतो निधेहि चरणम, के मतलब चलो चलो आगे बढ़ो, हमें हमेशा जीवन में आगे ही बढ़ना चाहिए। इन दोनों पंक्तियों का ये मतलब है। आगे, गिरिशिखरे ननु निज निकेतनम विनेव यानम रगारोहणम, तो मतलब हमारा घर पर्वत के ऊपर है और वहाँ पर हमें किसी जहाज से नहीं जाना, अपनी मेहनत हिम्मत से जाना है। बलम स्वकीयम भवति साधनम सदैव पुरतो निदेहि चरणम, कि जो हमारा बल है, मतलब जो हमारा ताकत है, वही हमारा सच्चा साधन है, वही हमारी क्या है, असली ताकत है। तो इसीलिए हमेशा आगे ही बढ़ते रहो। पथि पाषाणः विषमाः प्रखरा हिंस्वा पशवा परितो घोराः, के मतलब के रास्ते में बहुत ही टेढ़े मेढ़े नुकीले कांटेदार पत्थर आएंगे और उसके साथ साथ रास्ता मतलब सरल नहीं है, वहाँ पर जानवर भी आएंगे। उसके बाद सुदुष्करम खलु यद्यपि गमनम सदैव पुरतो निदेहि चरणम, आपकी यात्रा बहुत कठिन होने वाली है, फिर भी आपको सहज पूर्व आगे ही कदम बढ़ाना है और तुम डर को छोड़ दो, अपनी शक्ति को जपो। आगे है जिही ही भीतिम भज भज शक्तिम, ये मतलब डर को छोड़ो, अपनी शक्ति को भजो, शक्ति को याद करो। विदेही राष्ट्र तथा अनुरक्तिम, अपने मन के अंदर राष्ट्रीय प्रेम रखो। कुरु कुरु सततम ध्येया स्मरणम, जो आपका लक्ष्य है उसको याद करते रहो और सदैव पुरतो निदेहि चरणम, और आगे बढ़ते रहो।
अब इसके शब्दार्थ ये रहे। आगे करते हैं इसका प्रश्न अभ्यास। पहला तो हमने कर ही लिया हुआ है, अब दूसरा जो हमें प्रश्न दिए हुए हैं उनका एक पद में हमें उत्तर लिखना है। स्वकीयम साधकम किम भवति, तो जो हमारा साधक है वो क्या है? हमारा बलम है। सो आंसर इज़ बलम। नेक्स्ट, पथि पाषाण, पथि के प्रखमा विषमा प्रखरा, तो यहाँ पर पाषाण, पथि पाषाण, पथि पाषाण सेकंड का आंसर। आगे, सततम किम करणीयम, तो यहाँ पर आ जाएगा ध्येया स्मरणम। ध्येया इसी के आगे लिखना है स्मरणम, ये सारा एक ही लाइन में है। ध्येया स्मरणम कि अपने लक्ष्य को याद करना है हमें। एतस्य गीतेस्य, गीतस्य रचय, रचयिता का, तो मतलब इस गीत को किसने रचा है, किसने मतलब लिखा है, तो श्रीधर भास्कर, श्रीधर भास्कर, श्रीधर भास्कर। अगला, वह कैसे कवि माने जाते थे? तो राष्ट्रवादी, राष्ट्रवादी। अगला प्रश्न, अब आगे है मंजूषात हमें फिल करना है, जो हमें यहाँ पर फिलअप्स में ऑप्शन दिए हुए हैं उनको फिल करना है। सबसे पहला है त्वम विद्यालयम, तो चल आ जाएगा यहाँ पर। उसके बाद राष्ट्रीय अनुरुक्तिम डैश, तो यहाँ पर आ जाएगा विदेही, मतलब राष्ट्र से प्रेम करो। मह्यम जलम देही, मुझे जल दो। मूर्ख डैश धनात्मानाम, कि मतलब कि मूर्ख तुम धन के मतलब धन के लालच को छोड़ो, तो यहाँ पर आ जाएगा जही। उसके बाद आगे डैश गोविंदम, तो भज गोविंदम, कि भगवान को पूजो। उसके बाद सततम ध्येया स्मरणम कुरु, कि मतलब अपने लक्ष्य को याद करो।
अब आगे चलते हैं। आम और ना लिखना है। आम सही के आगे मतलब ट्रू के आगे और ना गलत के आगे। पाठ के अनुसार बताना है। तो जैसे है फ़र्स्ट वाला निजनिकेतनम गिरिशिखरे आसीत, हमारा घर पर्वत पर है। तो ये आपका घर बेशक पर्वत पर नहीं है, पर पोएम के अकॉर्डिंग है, तो यहाँ पर आएगा आ। दूसरा स्वकीयम बलम बाधकम भवति, तो जो हमारा बल है वो बाधक है हमारे लिए नहीं, वो हमारा सार्थक है, तो यहाँ पर आ जाएगा न। पथि पाशा न पशुआ ना संति, तो जो रास्ते में है वो पशु नहीं आएँगे, तो ये न है, तो पोएम के अकॉर्डिंग पशु आएँगे। गमनम सुक्रम अस्ति, तो जो हमारा रास्ता है, जो हमारा ट्रिप है, जो भी है वो मतलब इजी है, तो नहीं वो डिफ़िकल्ट है, तो ये भी न। सदैव आग्रे एव चलनीयम, हमेशा आगे चलते रहो, तो ये आम, ये सही है। हम यहाँ पर ये वर्ड्स इनके पहले मीनिंग बताने हैं और फिर उसके बाद इनसे वाक्य बनाने हैं। तो परितः मतलब चारों ओर, पूर पूरतः का मतलब हो जाता है सामने, नग होता है पहाड़, नाग होता है सर्प। आरोहणम मतलब कि शायद चढ़ना, यस आरोहणम मतलब कि चढ़ना, अवरोहणम मतलब कि उतरना। उसके बाद विषमः, विषमा हो गया कि जो अलग अलग होता है, असामान्य। स्म हो गया जो सेम होता है। अब इनसे सेंटेंस बनाते हैं। विद्यालयः परितः वृक्षाः सन्ति, विद्यालय के चारों ओर पेड़ हैं। पुरतः से विद्यालय विद्यालयः पुरतः उद्यानम अस्ति, कि जो विद्यालय है उसके सामने एक बाग है। नगः तो इसका हो जाएगा हिमालयः प्रसिद्धः नगः अस्ति। और नागः से वृक्षस्य समीपे एकः नागः वसति, कि मतलब पेड़ के नीचे एक वेड़ वो रहता है, नाग रहता है। उसके बाद आरोहणम की मतलब कि चढ़ना, तो पर्वत पे चढ़ना बहुत ही मतलब मुश्किल होता है, तो पर्वतस्य आरोहणम दुग्धम भवति। उसके बाद अवरोहणम मतलब कि उतरना, तो पर्वतस्य अवरोहणम सुखम भवति। विषमः मतलब कि जो असामान्य है, तो मार्गे विषमः पाषाणः सन्ति, जो मार्ग है उसमें अलग अलग तरह के पत्थर आएँगे। उसके बाद स्मः मतलब कि समान, तो जैसे कि सर्वे छात्राः समानाः सन्ति, सभी बच्चे एक समान हैं। अब पंच पांचवा प्रश्न फिर से मंजूषात है।
तो विद्यालयस्य पुरतः एकः उद्यानम् अस्ति, विद्यालय के सामने है। ये यहाँ पर सत्यम एव जयते तो यहाँ पर आ जाएगा एव। उसके बाद किम भवान स्नानं कृतवान, क्या तुमने कर लिया? तो शायद के लिए यूज़ होता है खलु के मतलब हमें पक्का कंफर्म नहीं है उसने किया या नहीं तो खलु लग जाता है एंड में। सह सह उसके बाद यथा चिंतयति डैश आचरति तो यहाँ पर तथा आ जाएगा। उसके बाद आगे गमनम वृक्षाः सन्ति तो रास्ते में में है तो परितः। उसके बाद विद्यालय डैश जीवनम व्यर्थः, विद्या सॉरी विद्या डैश जीवनम व्यर्थः तो विद्या बिना, विद्या के बिना जीवन व्यर्थ है। लास्ट है डैश भजवन भगवंतम भजः तो सदा मतलब कि हमेशा भगवान की पूजा वगैरह करो। तो पूरतः पृष्ठत, पूरत मतलब सामने आगे की ओर, पृष्ठत पीछे की ओर। स्वकीयम परकीयम, भीति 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 का हो जाएगा सहस, अनुरुक्ति विरक्ति और गमनम आगमनम। आगे है तो जैसे यहाँ पर हमें लट लकार में दिया हुआ है, लोट लकार में और विधि लिंग लकार में हमें करना है। तो पठती है तो पठतु पठते, वैसे ही खेलसी का यहाँ पर हो जाएगा खेल, आगे खेलः खेले, खादन्ति खादन्तु खादेयुः, पिबामि पिबानि पिबेयम्, हस्तः हस्तम हसेथाम, नयामः नयाम नयेम। अब जैसे ऊपर वाले में हमने धातु किया था, यहाँ पर विभक्ति का प्रयोग करना है। गिरिशिखर का हो जाएगा समाप्ति एक वचन, सप्तमी एक वचन में गिरिशिखरे। पथीन का हो जाएगा पथी। राष्ट्र का राष्ट्राय। उसके बाद पाषाणे, यानानि, शक्तिः, पशुषु। यहीं पर पाठ समाप्त होता है। धन्यवाद।